हेलो गाइज, मैं हूँ प्रीति और Nutriveggies चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं chana dal ki Puri की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इतना टेस्टी आप एक बार मेहमान को खिला दिए तो कभी जाएंगे ही नहीं, दिल खुश हो जाएगा खा करके। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर लिया है पूरी बनाने के लिए भिगोया हुआ चना का दाल। तीन से चार घंटे दाल को भिगो ले, इस तरीके से फूल जाए तो पानी छान करके निकाल ले। अब इन्हें मिक्सर जार में हम डाल लेंगे पीसने के लिए। इसके साथ कुछ मसाले भी डालेंगे। तो यहाँ पर डाल रही हूँ मैं एक चम्मच छोटे चम्मच से जीरा और डाल रही हूँ एक चम्मच सौंफ के दाने। ये स्किप नहीं करना, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। छः से सात लहसुन की कलियाँ, एक इंच का टुकड़ा बारीक कटा हुआ अदरक का, दो सूखी लाल मिर्च डाल लेंगे और डाल लेंगे यहाँ पर थोड़ा सा पानी और दाल को हमें अच्छे से पीस लेना है, बिल्कुल स्मूथ पीसेंगे। आप देख सकते हो दाल को मैंने पीस लिया है। अब इन्हें एक बाउल में शिफ्ट करेंगे जिसमें हमें आटा गूंथना है। तो यहाँ पर बाउल में मैं डाल रही हूँ। थोड़ा सा तरीका अलग है, अक्सर बिहार यूपी बंगाल में दाल को उबाल करके पूरी बनाते हैं, पर मैं थोड़ा सा अलग बना रही हूँ। ये तरीका भी आपको बहुत पसंद आएगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो एक चम्मच अजवाइन मसल के यहाँ पर मैं डाल रही हूँ, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, यहाँ पर डाल रही हूँ मैं garam masala एक छोटा चम्मच, और डाल लेंगे काला नमक आधी चम्मच, आधा चम्मच नॉर्मल नमक। इसमें डाल लेंगे सूजी, एक कप सूजी लिया है मैंने छोटे से कप से, चम्मच से देखिए तो चार चम्मच सूजी है। इस चम्मच से आप चार चम्मच सूजी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, जो हम पूरी बनाएंगे ना वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। और डाल लेंगे कटा हुआ हरा धनिया, यहाँ पर एक चौथाई चम्मच मैंने हींग डाला है। अच्छे से मिक्स कर देंगे इन सारे चीज़ों को। सूजी क्योंकि मोटी है तो मिक्स करके इन्हें हमें छोड़ना होगा पंद्रह से बीस मिनट ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। सूजी अगर नहीं फूलेगी तो जो पूरी हम बनाएंगे अच्छे से नहीं फूलेगी, तो सूजी को हमें फूलने देना है। और दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना, ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, और वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर लगभग पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं, सूजी अच्छे से फूल गया है। दाल जो हमने पीसा था, सूजी मिक्स की थी, वो बिल्कुल टाइट हो गया, गाढ़ा हो गया है। अब क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल। आप सरसों का तेल या जो भी तेल इस्तेमाल करते हो डाल सकते हो। इस पूरी में सरसों का तेल भी आप डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स करेंगे, इसमें डाल देंगे गेहूं का आटा।
2 cup मैंने गेहूं का आटा डाला है। अब स्पून हटा देती हूँ मैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आटे को गूँथ करके तैयार कर लेते हैं। मुझे लग रहा है आटा इसमें कम नहीं पड़ेगा और दाल भी कम नहीं पड़ेगा, बिल्कुल परफेक्ट गूथेगा। अगर दाल ज़्यादा हो आटा कम पड़ता है तो थोड़ा सा आप इसमें सूखा हुआ आटा और डाल करके इसको बैलेंस कर लेना। तो यहाँ पर मैंने 2 कप आटा डाला है, बिल्कुल परफेक्ट गूथ करके तैयार हो गया। बिल्कुल हमें ऐसा ही डो चाहिए, बहुत ज़्यादा गीला नहीं चाहिए और टाइट भी नहीं चाहिए। गूथ जाए तो अच्छे से थोड़ा सा तेल डाल करके एक बार फिर से इसे हम मसल देंगे ताकि पूरी हमारा बहुत ही खस्ता बने, टाइट ना हो। और तेल लगा देंगे ऊपर से, इस तरीके से मसल देंगे तो आटा थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे तो भी टाइट नहीं रहेगा, सॉफ्ट ही रहेगा। अब गीले कपड़े से ढक करके इसे साइड में छोड़ते हैं। अब पूरी के साथ खाने के लिए बढ़िया सी रायता बनाते हैं, खीरे का रायता, क्योंकि गर्मी का सीजन है तो ये रायता बहुत ही इफेक्टिव है गर्मी को दूर करने के लिए। और तली हुई चीज़ खाते हैं तो इस तरीके की चीज़ें हमें उसके साथ ज़रूर सर्व करना चाहिए। या तो दही सर्व करें, रायता सर्व करें। और गर्मी में cucumberrayta, खीरे का रायता बहुत ही परफेक्ट होता है। वो कहते हैं ना बड़े बुजुर्ग, खाली पेट में खीरा खाए तो हीरा। तो फिर खीरा हीरा का काम करता है पेट के लिए, स्वास्थ्य के लिए। तो गर्मी में खीरा ज़रूर खाए। तो मैं यहाँ पर खीरा को छील करके ग्रेट कर रही हूँ, इस तरीके से ग्रेट कर ले। आप चाहे तो बारीक काट के भी खीरा को डाल सकते हो। तो यहाँ पर खीरा को मैंने ग्रेट कर लिया है, घस लिया है। अब ले लेंगे दही। 1 कप मैंने यहाँ पर दही की लिया है। दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं है, ताज़ा फ्रेश दही, और गाढ़ा है तो मैं थोड़ा चम्मच से इसे मिक्स कर देती हूँ। इसके अंदर खीरा डाल देंगे जो हमने ग्रेट किया हुआ है, और काला नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, और डाल देंगे भुना हुआ जीरा का पाउडर आधी चम्मच। जीरा का पाउडर ज़रूर डालिए, पेट ठंडा रहेगा, हाजमा ठीक रहेगा। और यहाँ पर लिया है पुदीना। पुदीना के पत्ते 3-4 ले लीजिए और तोड़ लीजिए, बारीक काट करके डाल देंगे। आप चाहे तो इसे मसल करके भी डाल सकते, धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता और हरी मिर्च। अगर तीखा खाना चाहते हो रायता को तो अच्छे से सिलबट्टे पर या खल में डाल करके रगड़ दीजिए और फिर डाल दीजिए। फिलहाल मैं काट करके डाल रही हूँ। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। बस इस काम में ज़्यादा झंझट भी नहीं है और मन मिजाज शरीर सब ठंडा रहेगा और बहुत ही टेस्टी लगता है। खीरे का रायता तो हमें खाने के साथ ज़रूर खाना चाहिए डेली, खासकर गर्मी में। और डेकोरेट करने के लिए एक चुटकी मिर्च पाउडर में डाल रही हूँ और थोड़ा सा धनिया के पत्ता से डेकोरेट करके मैं रख रही हूँ। तो खीरा का रायता तैयार हो गया चने की दाल के पूड़ी के साथ सर्व करने के लिए। तो है ना परफेक्ट, इसे ज़रूर ट्राई करना। और यहाँ पर चकला पर मैंने डाला है थोड़ा सा सूखा आटा और आटे पर से कपड़ा हटा करके इस तरीके से हाथ में ले लेंगे और लंबा कर लेंगे ताकि इसका जब हम लोई बनाए बिल्कुल आसानी से परफेक्ट इक्वल बन जाए। इस तरीके से लोई काट लेंगे और हाथ से दबा करके इन्हें चिकना कर लेंगे। बिल्कुल इस तरीके से इन्हें मैं हटा देती हूँ, एक बर्तन में डाल लेती हूँ। इस पर लगा देंगे तेल ताकि पूरी बनाने में, बेलने में और तलने में देर लगे तो ये कड़क ना हो, सॉफ्ट ही रहे। तेल लगा देंगे, आप चाहो तो वापस गीले कपड़े से इन्हें ढक सकते हो। और एक एक लोई को लेंगे और पूरियों को हम बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना, नहीं तो फूलेगा नहीं, क्योंकि इसमें अजवाइन है, चने की दाल है, धनिया वगैरह डाला हुआ है, तो एकदम रोटी की तरह पतला न करें, हल्की सी मोटी रखें। बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं, पर हल्की सी मोटी होनी चाहिए इस तरीके से। तो इस तरीके से हम पूरियों को बेल करके तैयार कर लेंगे। तीन चार बेल लीजिए, फिर तलना शुरू कीजिए। अगर कुकिंग करते हैं तो फुल एक्सपीरियंस होगा, आप बना सकते हो इजी तरीके से। तो यहाँ पर मैंने पूरी बेल लिया है और तेल गर्म होने के लिए डाला है। इसमें छोटा सा टुकड़ा डाल करके देख लेंगे। इस तरीके से उठ जाए ऊपर, फिर तेल हमारा गर्म है। बहुत ज़्यादा ठंडा तेल में इन्हें ना डालें, तेल गर्म हो जाए तभी डालना पूरियों को। अब मैंने पूरी को डाल दिया है और थोड़ा थोड़ा तेल ऊपर से डाल देंगे, हल्का सा प्रेस कर देंगे, बस तुरंत पूरी फूल जाएगी। इसको फूलने में देर नहीं लगेगा, ना पकने में देर लगेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो एकदम बैलून की तरह पूरी फूल करके तैयार हो गई है। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, पूड़ियाँ डालें। अब मैं थोड़ा सा बना रही हूँ तो एक डाली हूँ, एक निकाल करके एक के नीचे एक डालते जाएँगे। अभी मैं दिखा रही हूँ कैसे डालना है, कैसे फ्राई करना है और कैसे निकालना है। इस तरीके से फॉलो करना। आप हाई टू मीडियम फ्लेम रखें, मध्यम आंच या फिर तेज आंच रखें, बीच बीच में कम ज़्यादा करते रहे। तो इस तरीके से एक फूल जाए, फिर नीचे से दूसरा डाल दे, तीसरा डाल दे और फिर उलटते पलटते हुए पूरियों को हम फ्राई कर लेंगे। एक भी मिस नहीं होगा, सब बैलून की तरफ फूलेगा, एकदम कड़क, ठंडा होने के बाद भी क्रिस्प रहेगा। तो इस तरीके से सारे पूरियों को तल करके निकाल ले और इतना टेस्टी लगता है, यकीन मानिए, गारंटी मानिए, आप हमेशा बनाओगे। तो यहाँ पर मैं सारे पूरियों को बना करके निकाल ली हूँ, बिल्कुल परफेक्ट, एक भी मिस नहीं होगा, सब बैलून की तरह फूलेगा। ठंडा होने के बाद भी कड़क रहेगा, एकदम टाइट, और खाएँगे तो खस्ता खस्ता सॉफ्ट सॉफ्ट। आप देख सकते हो मैं दिखा रही हूँ, ना टूटेगा ना फूटेगा ना बिखरेगा और ना ही ये पचकेगा, एकदम kachori की तरह खस्ता और फूली फूली। तो यहाँ पर मैंने पूरी बनाई है। इस तरीके से आप पूरी एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा, chana dal ki Puri, और रायता के साथ इसे सर्व करेंगे जो हमने दिखाया। और इच्छा हो तो एक हरी मिर्च, थोड़े से खीरा प्याज आप ले सकते हो।
जब इतनी टेस्टी पूरी बनी गई है, इतना अच्छा खाना बन गया है तो देर किस बात की, मैं तो खा रही हूँ, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर देना, कमेंट बॉक्स में अपने विचार शेयर करना। मिलते हैं दूसरी रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।